महाराष्ट्रियन ढाबे पर या महाराष्ट्रियन घरों में भी इस तरह से ऑथेंटिक तरीके से सेव की सब्ज़ी बनाई जाती है, जो बहुत ही ज़्यादा स्वाद लगती है। ये सब्ज़ी इतनी पॉपुलर है कि आपको ये ढाबे पर अक्सर देखने मिलेगी और इसे खाना सभी को पसंद भी आता है। तो देखिए किस तरह से बनाना है ना, वो हम देखते हैं। तो सेव की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक मसाला तैयार करना होगा। तो उसके लिए दो प्याज हमने लिए हैं। प्याज को ना हमें तेल में अच्छे से भून लेना है। बस थोड़े से तेल में ना हल्का कलर आने तक भून लेना है। उसी के साथ हमें इसमें ऐड करना है अदरक लहसुन, जिससे अदरक लहसुन भी प्याज के साथ में ही पक जाए। इस सब्ज़ी में प्याज का जो कैरमलाइज फ्लेवर आता है ना, उससे ही सब्ज़ी का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। इसीलिए हमें प्याज को गहरा कलर आने तक भूनना है, जिससे सब्ज़ी का कलर भी अच्छा लगता है। तो देखिए इस तरह से ना प्याज हो चुका है। तो अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं सूखा वाला नारियल। तो इस समय अगर आपके पास डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर है तो वो भी ले सकते हैं। तो आधा कप हमें लेना है और बिल्कुल लो फ्लेम पे ना इसे भूनना है। तो देखिए जो सूखा वाला नारियल है ना, उसका भी कलर चेंज हो चुका है। आप देख सकते हैं मसाले का कलर ना इस तरह से आना चाहिए, तब तक हमें इसकी भुनाई करना है और पूरी तरह से ठंडा होने के बाद ही हमें इसे पीसना है। तो पीसते समय हमें पानी का यूज़ करना है, जिससे मसाला सही से महीन पीस कर रेडी हो जाए। तो बस थोड़ा सा पानी मैं ऐड कर रही हूँ। अक्सर हम मसालों का कलर आने के लिए इस समय लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देते हैं, पर इस सब्ज़ी के लिए इस तरह से नहीं करना है। सभी चीज़ें की अच्छे से भुनाई कर कर ही हमें सब्ज़ी बनाना है, उससे ही ये सब्ज़ी का टेस्ट आता है। तो देखिए मसाले को हमने निकाल लिया है, साथ ही हमने टमाटर ऐड किया है। एक बड़ा सा इसका टमाटर लेकर हमें इसे भी अच्छे से पीस कर रेडी करना है। साथ ही हमने दो बड़े चम्मच तेल ऐड किया है सब्ज़ी बनाने के लिए। सूखे मसाले में एक तेज पत्ता लिया है, दो लौंग, दो हरी इलायची और उसी के साथ हमने दालचीनी का छोटा टुकड़ा और दो सूखी लाल मिर्च ली है। आधा चम्मच जीरा भी ऐड कर दिया है। इस समय ना मसाले से इसे फूल जाए तब तक इसे भुनाई कीजिएगा, जिससे सब्जी में फ्लेवर अच्छा उतरता है। तो देखिए अच्छे से हो चुका है। तो अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं प्याज को। तो एक छोटी सी कटी हुई प्याज हमें ऐड करना है। इस समय एक ही प्याज का यूज़ कीजिएगा जो छोटे साइज़ में हो। और साथ ही हम प्याज के साथ ही धनिया पत्ता डाल रहे हैं। तो बारीक कट कर कर इस तरह से डालते हैं तो सब्ज़ी और भी अच्छी लगती है। ढाबा स्टाइल में इसी तरह से सब्ज़ी बनाई जाती है। तो प्याज का कच्चापन अच्छे से निकल जाए, हल्का सा कलर ना चेंज हो जाए, उस समय हमें इसमें ऐड करना है सूखे मसाले। तो देखिए इस समय ऐड करे हूँ हल्दी पाउडर एक चम्मच, साथ ही हमें इसमें ऐड करना है धनिया पाउडर। तो धनिया पाउडर हम डेढ़ चम्मच ले रहे हैं और उसी के साथ हमें लाल मिर्च पाउडर ऐड करना है। इस सब्जी का कलर थोड़ा सा रेड रहता है, इसीलिए हम इसमें थोड़ी सी ना कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करना है। तो जो नॉर्मल मिर्च रहती है उसके साथ थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ज़रूर ऐड कीजिएगा, जिससे सब्जी का कलर अच्छा आएगा। तो देखिए सूखे मसाले भूनने के बाद अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं टमाटर। तो टमाटर को भी हम अच्छे से भून लेते हैं। तो सब्जी के साथ हमने टमाटर ही कच्चा लिया है, तो टमाटर की अच्छे से भुनाई होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तभी सब्जी का फ्लेवर अच्छा आएगा। तो एक दो से तीन मिनट लग जाते हैं, तब तक टमाटर की हमें भुनाई करना है। टमाटर सही से पक जाए इसीलिए मैं नमक ऐड कर रही हूँ। तो सब्जी के हिसाब से हमने नमक ऐड कर दिया है एक चम्मच और इसे चला लेते हैं। तो देखिए मसाला ना हल्का सा सूखा सूखा सा हो रहा है, दरदरा सा हो रहा है, तब तक हमने कुक कर लिया है। तो इस समय आप देख सकते हैं टमाटर भी अच्छे से हो चुका है। तो जो पिसा हुआ मसाला है ना वो भी हमने इसमें ऐड किया है। तो इस मसाले को हमने भून कर पिसा है ना, तो इससे कुक होने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, बस एक मिनट में ही ये मसाला अच्छे से कुक होकर रेडी हो जाता है। इस समय हमने गैस की फ्लेम फुल पर रखी है। फुल फ्लेम पर एक जैसे चलाते हुए हमें मसाले को भूनना है। जब मसाले को भूनते हैं तब इसका कलर भी चेंज होने लगता है, इसका गहरा कलर आने लगता है और साइड से तेल छूटने लगता है, तब तक मसाले को हमें कुक करना है। तो लीड रखकर बस मैंने एक मिनट के लिए छोड़ दिया था। आप देख सकते हैं इस पर अच्छे से तेल निकलना स्टार्ट हो चुका है। तो अब हमें इसमें ऐड कर देना है पानी। इस सब्जी में रेगुलर सब्जी से पानी थोड़ा ज़्यादा डलता है, ग्रेवी पतली बनाई जाती है क्योंकि हम इसमें सेव डालने वाले हैं तो। और साथ ही हम इसमें ऐड कर देते हैं मसाले। तो कसूरी मेथी मैंने ऐड की है जिसे मैंने भून कर लिया है। साथ ही तीखा वाला गरम मसाला लेना है आधा चम्मच। सब्जी में एक बॉईल आ जाए और सब्जी बन जाए, इस तरह की सब्जी नहीं रहती है। इसे हमें तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पर ढक कर कुक करना होता है, जिससे सभी मसाले आपस में मिल जाए और ग्रेवी का परफेक्ट टेस्ट आ जाए, तब तक हमें इसे कुक करना है। तो आप देख सकते हैं ग्रेवी बढ़िया से हो चुकी है। कटा हुआ हरा धनिया मैंने इसमें ऐड किया है। उसी के साथ मैं सेव ऐड कर रही हूँ, मसाला सेव ऐड कर रही हूँ। जो मोटी वाली सेव रहती है ना वो हमें ऐड करना है, जिससे सब्जी और भी ज़्यादा टेस्टी लगती है। महाराष्ट्रियन स्टाइल shev sabji में इसी सेव का यूज़ किया जाता है। तो ये सब्जी बनाने के बाद तुरंत ही हमें इसे सर्व करना होती है, क्योंकि सेव डालने के बाद ये नरम पड़ने लगती है। सब्जी को परोसने का भी तरीका होता है। इस तरह से ना ग्रेवी बनाकर रख ली जाती है और जब खाने का समय हो तब ग्रेवी को अच्छे से बॉईल किया जाता है, उसमें सेव डाली जाती है और तुरंत ही थाली परोसी जाती है। तो इस तरह से इस सब्जी को सर्व किया जाता है। और साथ ही हम सब्जी को गेहूं की रोटी, पराठा, फुल्का किसी के भी साथ खा सकते हैं, पर ज्वारी या बाजरे की रोटी के साथ ये सब्जी और भी ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आज मैंने ज्वारी की रोटी बनाई है और ऊपर से ना नींबू ज़रूर डालिएगा सब्जी में। तो इस तरह से आप भी बना कर देखिएगा, आपको भी बहुत ही पसंद आएंगी। रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। इसी तरह से टेस्टी और आसान रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching my video.